Hello friends, welcome to WIT ABOVE PAR. Reliance Industries Limited, देखिए वो प्रोमिनेंट स्टॉक जो निफ्टी के ऊपर सबसे ज्यादा वेटेज रखता है, और अगर आप इसका स्ट्रक्चर देखेंगे दो हज़ार बाईस का तो आपको दिखाई देगा दो बार ये स्टॉक अपने पीक हाई से गिर के नीचे आया है, यानी कि तीन हजार रुपए के जो टारगेट्स हैं रिलायंस के अंदर वो दो बार उसको अटेम्प्ट करने की कोशिश कर चुका है, लेकिन एक पर्टिकुलर एरिया से वो घूम जाता है। फाइन, यहां पर अगर आप देखेंगे ये एक सप्लाई एरिया है, उसके बाद में एक जो दूसरा स्विंग हाई बना उसका ये सप्लाई एरिया है, and similar type of position down side में भी है। जब ये 2856 के हाई लेवल लगाकर अप्रैल 2022 में नीचे की तरफ गिरा तो देखिए इन एरियाज ने उसको संभाला जो तकरीबन आप ये कह सकते हैं 2380 या 70 के आसपास रहे होंगे, एंड फिर वापस से जो स्विंग हाई लगा के नीचे गिरा तब भी इसी एरिया के अंदर ये सपोर्ट लेता हुआ दिखाई दिया है। तो ये ऑल टाइम के बहुत इंपॉर्टेंट सपोर्ट हो गए हैं और जब तक ये इंटैक्ट हैं ज्यादा घबराने की जरूरत नहीं है। क्रूड ऑयल के प्राइस के अंदर बहुत ज्यादा वोलेटिलिटी इस वक्त चल रही है, बहुत ज्यादा वोलेटिलिटी है। डब्ल्यूटीआई क्रूड की बात करें तो पहली बार 90 डॉलर्स के नीचे आया है यूक्रेन रशिया का जब से वॉर शुरू हुआ है 24 फरवरी 2022 से पहली बार। हालांकि अगर हम लोग बात करें ब्रेंट क्रूड ऑयल की तो ब्रेंट क्रूड ऑयल अभी भी 93 डॉलर का आज का उसका लो लेवल है, अभी भी वो 90 के नीचे नहीं स्लिप हुआ है, लेकिन इसका 90 डॉलर के नीचे स्लिप होना ये क्लियर इंडिकेशन दे रहा है कि रिलायंस जैसे ऑयल प्रोड्यूसिंग कंपनीज के लिए थोड़ी सी प्रॉब्लम रहेगी, क्योंकि ये स्टॉक क्रूड ऑयल के अंदर जितने भी चेंजेस होते हैं उसके हिसाब से बहुत ज्यादा वल्नरेबल स्टॉक है, काफी ज्यादा मूव्स इसके अंदर देखने को मिलते हैं। तो ये तो बात होगी इंटरनेशनल मार्केट्स की। Now coming on to the domestic, government inflation को काबू करने के लिए बार बार कुछ ना कुछ डिफरेंट चीजें लेके आ रही है। पिछले 10 दिन के अंदर, 15 दिन के अंदर आपने सुना एक विंडफॉल नाम का टैक्स लगाया गया, ठीक है, विंडफॉल नाम का टैक्स लगाया गया ऑयल प्रोड्यूसिंग कंपनीज पर, तो ओएनजीसी एंड रिलायंस के अंदर वहां पर इंपैक्ट आया नेगेटिव साइड में। साथ ही में डीजल के एक्सपोर्ट पर एक एडिशनल इंपोजिशन किया गया कि एक्सपोर्ट अगर आप डीजल का करेंगे तो फिर डेफिनेटली आपके वो extra charges, in fact extra taxes देने पड़ेंगे, वहां पर भी ये स्टॉक सल्क करता हुआ दिखाई दिया। लेटर ऑन इसके अंदर भी फिर फर्दर डेवलपमेंट्स हुए हैं, एक्सपोर्ट वाली चीज को I think हटा लिया गया, विंडफॉल टैक्स को कम कर दिया गया। तो इस टाइप के डेवलपमेंट्स बार बार पीरियोडिकली हो रहे हैं। हालांकि इतनी जल्दी होने नहीं चाहिए, गवर्नमेंट को फर्म डिसीजन लेके किसी चीज पे पहुंचना चाहिए, कॉन्क्रीट सिचुएशन पर पहुंचना चाहिए, क्योंकि बार बार अगर इस तरीके की पोजीशन होगी तो ना केवल स्टॉक मार्केट पर बल्कि खुद कंपनी को बहुत प्रॉब्लम फेस करनी पड़ सकती है, किसको किस भाव में बेचें, किसको किस भाव से खरीदें, ये बड़ी प्रॉब्लमेटिक सिचुएशन होती है। तो now we are talking about technical, क्या सिचुएशन हमें दिखाई दे रही है। सबसे पहले आप देखिए आज की कैंडल, आज इस स्टॉक ने प्रीवियस डे के क्लोजिंग लेवल के आसपास ओपनिंग करने की कोशिश करी, उसके बाद उससे भी ऊपर जाकर एक नए हाई लेवल्स लगाए। आज के जो डे हाई लेवल्स थे अगर आप देखें, आ, मैं आपको दिखा भी दूंगा अभी स्टैट्स के ऊपर, आज के डे हाई लेवल्स हैं 2617 के। लेकिन वोलेटिलिटी इतनी थी मार्केट में कि प्रीवियस दो दिन के जो लो लेवल्स थे उनको क्रैक करके आज एक नए डे लो लेवल्स इस स्टॉक ने दिखाए हैं। एंड जो डे लो लेवल्स हैं वो हैं 2535 के। फाइन, उसके बाद में जितनी गिरावट ये आई है उस गिरावट का ऑलमोस्ट 50% पार्ट इसने कवर कर लिया, रिकवर कर लिया। तो इस टाइप की वोलेटिलिटी रही कि मार्केट ओपन ऊपर की तरफ हुए, then फिर नीचे की तरफ सल्क हुए, एंड then फिर ऊपर की तरफ जाकर इस टाइप से 50% पर यहां पर क्लोजिंग दी है। तो ये जो सिचुएशन है ये क्लियरली दिखा रही है कि अभी भी जो बेस बनकर इस प्रीवियस बेस से जो बेस बनकर ऊपर की तरफ जा रहा है स्टॉक, ये कोई बहुत ज्यादा नेगेटिविटी नहीं है इस स्टॉक के अंदर। यहां पर थोड़ा बहुत और नीचे की तरफ आएगा तो एक बेस बना के वापस से पॉजिटिव प्राइस एक्शन बन सकता है और ये स्टॉक ऊपर की तरफ जा सकता है। तो क्लियरली हमें दिखाई दे रहा है कि अगर हमें कोई पोजीशन बनानी है then definitely देखिए यहां पर मोमेंटम क्रिएट होगा अगर ये लेवल्स निकल जाते हैं तो, यानी कि 2617 एक रेजिस्टेंस बन गया है अब। अब जैसे ही ये निकलेगा डेफिनेटली एक अच्छे खासे टारगेट्स आपको देखने को मिल जाएंगे। फाइन, ये बात होगी हमारे पास में प्राइस एक्शन के हिसाब से। अभी मैं आपको 15 मिनट के कैंडल से चार्ट पर भी लेके चलूंगा, वहां भी देखेंगे। फिलहाल आप देखिए कि यहां पर अगर आप आरएसआई लगाते हैं तो आरएसआई के लेवल अभी भी 58 के ऊपर है। फाइन, मैं ये मानता हूं कि जब तक 50 के लेवल्स इंटैक्ट हैं तब तक यहां पर रिलायंस के लिए कोई बहुत ज्यादा प्रॉब्लम नहीं है। ये थोड़ा बहुत कंसोलिडेट होकर नीचे की तरफ आकर वापस से ऊपर की तरफ निकल सकता है। अगर 50 के लेवल से नीचे क्रॉस करता है आरएसआई, then यहां पर हमें अपनी पोजीशन से एग्जिट कर देना चाहिए उस कंडीशन में। टेक्निकली अभी आरएसआई क्या बता रहा है कि प्राइस एक्शन और वॉल्यूम के अंदर इतना अच्छा तालमेल है कि थोड़ी बहुत जिटरनेस जरूर है, लेकिन वापस से ऊपर की तरफ जा सकता है। यानी कि ये हाई लेवल पर जो रेजिस्टेंस है ये ऑलमोस्ट 63 64 के आसपास आरएसआई को एक रेजिस्टेंस मिल रहा है। ये इस बार पूरी तरीके से पॉइज्ड है कि इसको काटेगा। मतलब आज का जो डाउन मूव है उसको देख के ज्यादा घबराने की जरूरत नहीं है। अगर ये कैंडल, आज की कैंडल पूरी तरीके से रेड की फॉर्मेशन होती एंड इस टाइप की कैंडल बनती, तब मैं समझ सकता था कि देखिए यहां पर थोड़ी बहुत आ, और ज्यादा नेगेटिविटी आ सकती है। बट जिस टाइप की कैंडल बनी है एक्चुअली में, ये कोई बहुत ज्यादा नेगेटिव कैंडल मेरे हिसाब से नहीं है। फाइन, ये एक रेड कैंडल की फॉर्मेशन है, लेकिन ये क्लियरली ये चीज दिखा रही है कि अभी भी बायर्स का इंटरेस्ट यहां पर पूरी तरीके से इंटैक्ट है। तो मैं ये समझता हूं कि अगर आपको यहां पर कोई भी पोजीशंस बनानी हो नहीं, तब हम लोग कहां बनाएंगे, इन लेवल्स के आसपास, इन लेवल को क्रॉस होते वक्त, क्योंकि आज जो 2617 के लेवल पर अटका है ये एक्चुअली में प्रीवियसली भी इस स्टॉक के लिए एक रेजिस्टेंस का काम कर रहे थे। तो नई पोजीशंस कब बनेगी, जब ये डिसाइसिवली इसको क्रॉस कर जाएगा, एंड उस कंडीशन में आपके लिए जो टारगेट्स होंगे वो एटलीस्ट अट्ठाईस सौ रुपए के आसपास रह सकते हैं। यहां से क्लियरली आप देख भी पा रहे होंगे। फाइन, तो यहां से आप इस तरीके से पोजीशन बना के काम कर सकते हैं।
अगर ये स्टॉक नीचे की तरफ निकलता है तो कहां पर आपको सपोर्ट लगाना चाहिए, उसके लिए मैं क्या करता हूं, यहां पर मैं लगाता हूं फिबोनाची रिट्रेसमेंट। हमारे पास में इसके 52 वीक हाई है एंड रिसेंट में इसका स्विंग लो लेवल्स पे मैं वहां पर लगा देता हूं फिबोनाची रिट्रेसमेंट, तो आपको बहुत अच्छी तरीके से समझ में आएगा कि देखिए ये स्टॉक एक्चुअली में 50% के रिट्रेसमेंट जोन से रेजिस्टेंस फेस करके नीचे आ रहा है। तीन दिन से लगातार ये तीन कैंडल इस हाई लेवल को क्रॉस नहीं कर पा रही हैं जो एक्चुअली में 2610 रुपए के हैं। 50% का रिट्रेसमेंट जोन 2610 रुपए का, इसको डिसाइसिवली हम लोग क्लोज नहीं कर पा रहे। अगर ये क्लो-, ये ऊपर की तरफ क्रॉस हो जाएंगे then definitely आपके लिए शॉर्ट टर्म में 2667 के टारगेट्स देखने को मिल जाएंगे जो 61.8% के रिट्रेसमेंट जोन होंगे। तो क्लियरली यहां पर दिखाई दे रहा है कि प्रीवियसली 50% एक रेजिस्टेंस का काम कर रहा था, अभी भी ये रेजिस्टेंस का काम कर रहा है और ऊपर की तरफ जाएगा 61.8% भी एक तरीके से यहां पर गैप के साथ में एक रेजिस्टेंस है तो वो भी रेजिस्टेंस का काम करेगा, लेकिन फिर आपको एक फ्री हैंड TARGET मिल जाएगा 2667 का। तो यहां पर कोई पोजीशन बनानी है तो 2667 का TARGET रखना है। स्टॉप लॉस की अगर हम लोग बात करेंगे तो देखिए स्टॉप लॉस उस कंडीशन में आपको यहां पर रखना पड़ेगा एटलीस्ट 38.2% के लेवल पर जो 2550 रुपए के आसपास है। तो अगर हम लोग शॉर्ट टर्म की ड्यूरेशन में बात करें तो हमारे पास risk to reward one is to one का होगा, इससे ज्यादा का रिस्क टू रिवॉर्ड हम लोग यहां नहीं ले सकते हैं, ये क्लियरली दिखाई दे रहा है। हाँ, वंस अगर ये 61.8% के लेवल भी क्रॉस कर देता है तब आपके पास में जो 78.6% के लेवल है वो कोई इंपॉर्टेंट रेजिस्टेंस का काम नहीं करेंगे, वो क्लियरली यहां पर दिखाई दे रहा है। Fine, and the levels are I can see 2752, सत्ताईस सौ बावन रुपए के जो लेवल्स हैं, these levels will not create any important resistance for this stock and then thereafter आपको यही 2800 रुपए के आसपास की रेंज देखने को मिलेगी जो रेजिस्टेंस का काम करेगी, यानी कि 61.8% 2667 निकलने के बाद में बड़े टारगेट्स देखने को मिलेंगे। तो यहां पर दो ट्रेंचेस में आपको पोजीशन बनानी है या फिर आप दो ट्रेंचेस में अपनी पोजीशन को कवर सक-, कर सकते हैं 2800 रुपए तक, जो इस टाइप से आती हुई दिखाई दे रही है। ऑन बैलेंस वॉल्यूम के हिसाब से अगर आप देखें, मैं यहां पर लगा के नहीं दिखा रहा, मैं आपको बता देता हूं, मैंने अभी चेक किया है कि ये वाले जो हाई लेवल्स है, these are not swing high levels, these are the high levels. ये हाई लेवल्स 38.2% का जो रेजिस्टेंस फिबोनाची के हिसाब से दिखाई दे रहा है, इसके ऊपर जो वॉल्यूम था, ऑन बैलेंस वॉल्यूम था, वो अभी भी देखिए इंटैक्ट है, उसके नीचे वॉल्यूम नहीं आया है। और जब तक यहां पे इस वाले वॉल्यूम के नीचे यहां पर नहीं आता ऑन बैलेंस वॉल्यूम, तब तक हमारे पास में देखिए नेगेटिव जाने के लिए कोई वजह नहीं है। तो स्टिल अभी भी आपके सामने पोजीशन इंटैक्ट है। यहां पर मैंने दो टेक्निकल इंडिकेटर्स का जिक्र किया है, एक है ऑन बैलेंस वॉल्यूम और दूसरा है फिबोनाची रिट्रेसमेंट। दोनों के ऊपर मैं सेपरेट वीडियो बना चुका हूं, आप जाकर चैनल पर चेक कर सकते हैं अगर आपको ये दोनों इंडिकेटर यूज नहीं करने आते तो। चलिए आगे लेके चल रहा हूं अपनी टेक्निकल एनालिसिस को। वीडियो अगर अच्छी लग रही हो तो प्लीज लाइक जरूर हिट कीजिएगा और अगर चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज चैनल भी सब्सक्राइब करें। देखिए यहां पर मैं आपको लेके आया हूं 15 मिनट के कैंडलस्टिक चार्ट पर रिलायंस के। अब आप यहां पर देखिए, मैंने तीन लाइन ड्रॉ की हैं, तीन लाइन आज यहां पर बेसिकली हमारा आज 4 तारीख के जो मूव्स हैं वो यहां पर आते हुए दिखाई दिए। शुरुआत में एक बहुत हाई लेवल यहां पर आते हुए दिखाई दिए, देर आफ्टर ये थे 2617 के, उसके बाद में लगातार बहुत जबरदस्त गिरावट आपको देखने को मिली 2535 रुपए तक, एंड then फिर इस टाइप से ये 50% जो रिट्रेसमेंट आपको देखने को मिला है, ठीक है ना। अब यहां पर सिचुएशन क्या है, हमें कल अगर कोई इंट्राडे में मूव बनाना है तो कैसे बनाना है। आप देखिए ये वाले जो सपोर्ट लेवल थे, सबसे पहले यहां पर ध्यान दीजिए, इन सपोर्ट लेवल से सपोर्ट लेकर इसके ऊपर की क्लोजिंग मिली है, तो एक पॉजिटिव इंडिकेशन है। लेवल मार्क कर देता हूं 2567 के, 2567। अगर स्टॉक इन लेवल के ऊपर ओपन होता है then definitely इस सपोर्ट लाइन के नीचे स्टॉप लॉस लगा के आप लॉन्ग साइड में पोजीशंस बना सकते हैं। स्टॉक के अंदर पहले TARGET स्टॉक को यही दिखाई दे जाएंगे जो मैंने यहां पर अगली लाइन मार्क करी है 2586 के, फाइन, पच्चीस सौ छियासी रुपए के TARGET आपको पहले दिखाई दे जाएंगे। ये जो रेजिस्टेंस लेवल है सपोर्ट का काम कर रहे थे। अगर ये भी निकाल देता है इंट्राडे में then definitely फिर ये डे हाई लेवल को क्रॉस करने की पूरी कोशिश करेगा। तो 2617 का आज का डे हाई लेवल है, आपको ठीक इससे पहले TARGET लगाना है तो आप तकरीबन 2610 पर प्रॉफिट बुक कर सकते हैं उस कंडीशन में। तो दो टारगेट्स हमारे लिए आ रहे हैं, पहला 2568, ठीक है ना, दूसरा जो TARGET आ रहा है 2586 I think, या मैंने गलत लिख दिया यहां पर, मैं हाँ 2586 के TARGET से, नॉट 68, 2586 के पहले टारगेट्स हैं और दूसरे TARGET आपके हो जाएंगे 2610 के। स्टॉप लॉस मैंने आपको बता दिया, इस लाइन के ठीक नीचे लगेगा। अगर इन केस यहां पर कोई गैप डाउन होती है और वो इस रेंज में कहीं ओपन होता है, ये वाली जो रेंज है यहां पर 2567 के बीच में, और यहां पर इसको भी मैं मार्क कर देता हूं, ये हमारे पास जो रेंज आ रही है देखिए ये एग्जैक्टली आ रही है 2548 की, पच्चीस सौ अड़तालीस रुपए की। अगर इस बीच में कहीं पर भी ओपन हुआ then definitely stock sink कर सकता है, लेकिन आपको सेल साइड में पोजीशन केवल तभी बनानी है जब इस स्विंग लो लेवल को वो निकाल दे। 2548 के नीचे अगर वो चला जा रहा है then आप यहां पर शॉर्ट साइड में पोजीशंस बना सकते हैं। एंड उस कंडीशन में देखिए ये वाले जो डे लो लेवल्स हैं आज के, उसको भी ये क्रॉस करेगा, नेगेटिविटी आ जाएगी स्टॉक के अंदर एंड वो डेफिनेटली इन लेवल तक जाने की कोशिश करेगा। प्रीवियसली यही वो लेवल थे जहां से मार्केट उठा था, जहां से डिमांड आई थी, तो 2506 रुपए के लेवल्स हैं, 2506 तक के TARGET आपको देखने को मिल जाएंगे उस कंडीशन में अगर वो 2548 के नीचे ओपन होता है। तो 2506 से ठीक पहले ही आपको यहां पर अपना TARGET लगा लेना है, twenty five six hundred, twenty five hundred and six का वेट नहीं करना है। और स्टॉप लॉस जो है अगर आप शॉर्टिंग साइड में जा रहे हैं तो 2548 के ऊपर यानी कि तकरीबन 2555 रुपए के स्टॉप लॉस के साथ में आप पोजीशंस बना सकते हैं। तो टू ट्रिपल फाइव का स्टॉप लॉस होगा, 2500 एंड, अ, मैं समझता हूं 10 के आसपास का TARGET रखिएगा, उस कंडीशन में आपको पोजीशन बनाने को मिलेंगी। तो दोनों तरीके से लॉन्ग साइड में as well as short side में मैंने आपको डिफाइन करके बताया किस तरीके से आपको पोजीशन बनानी है। ये लेवल जरूर याद रखिएगा, जो लेवल है बहुत इंपॉर्टेंट लेवल्स है, इसी के हिसाब से आपको कल काम होते हुए दिखाई दे सकता है। अब उम्मीद क्या है, ठीक है, ये तो बात हो गई कि अगर ऐसा होगा तो ऐसा होगा, नहीं होगा तो वैसा होगा। उम्मीद क्या है? उम्मीद ये है कि जिस तरीके से क्लोजिंग आई है हायर साइड पर एंड यहां पर वॉल्यूम्स भी ज्यादा रहे हैं, हमें बहुत कम उम्मीद है कि ये स्टॉक डाउन साइड में ओपन होगा। काफी ज्यादा उम्मीद यही है कि ये स्टॉक इस लेवल के ऊपर ही ओपन होने की पूरी पूरी कोशिश करेगा, यानी कि 2567 के ऊपर होने की कोशिश करेगा। और यहां पर अगर वो ओपन होता है then definitely long side के अंदर पोजीशन बनाने के मौके मिलेंगे एज पर the explanation जो मैंने अभी आपको बताई है। तो I hope points आपको सारे समझ में आ गए होंगे रिलायंस के अंदर किस टाइप की सिचुएशन बन रही है। इस तरीके से आप यहां पर एक ट्रेड ले सकते हैं कल की तारीख में। फिलहाल इस वीडियो में इतना ही। वीडियो अगर आपको अच्छी लगी तो लाइक और शेयर जरूर कीजिएगा। मिलता हूं बहुत जल्द आपसे अगली वीडियो में। Till then thank you, bye bye.